दोस्तों, हम पढ़ रहे हैं कक्षा 11 के विश्व इतिहास विषय का अध्याय 8, जिसका नाम है संस्कृतियों का टकराव। और आज के भाग में हम बात करेंगे कि आखिर किस प्रकार अमेरिका महाद्वीप में, जिसे हम नई दुनिया के नाम से जानते हैं, उसमें पुर्तगाल और स्पेन के साम्राज्य की स्थापना हुई। इससे पहले के भागों में हम ये देख चुके हैं कि किस प्रकार पंद्रहवीं से लेकर सत्रहवीं शताब्दी के बीच जो एक भौगोलिक खोजों का दौर चला था, उसमें स्पेन और पुर्तगाल ने नेतृत्व प्रदान किया था और यूरोपीय देश किस प्रकार से नई दुनिया की खोज करने में सफल हुए थे और क्रिस्टोफर कोलंबस पहले व्यक्ति थे जिन्होंने नई दुनिया की खोज की थी, या फिर यूँ कहें कि वो पहले व्यक्ति थे जिन्होंने अमेरिका की भूमि पर कदम रखा था। हमने वो पूरी कहानी देखी थी। सबसे पहले के भाग में हमने ये देखा था कि किस प्रकार से जो वहाँ के मूल समुदाय थे, जैसे आरावाकी समुदाय है, तुपीनामा समुदाय है, या, या फिर दक्षिण अमेरिका और मध्य अमेरिका के एस्टेक साम्राज्य है, माया सभ्यता है, या फिर इंका सभ्यता है, उनका जो जीवन शैली थी, उनकी अर्थव्यवस्था थी वो किस प्रकार की थी, वो उनके राजनीतिक जीवन किस प्रकार का था, उनका जीवन निर्वाह के तरीके क्या थे और वो किस प्रकार से अपना जीवन यापन करते थे, वो सारी बात हमने देखी थी। इसके अलावा हमने ये भी देखा था कि किस प्रकार वहाँ पर जो कोलंबस है वो अटलांटिक महासागर पार करके कोलंबस वहां पहुंचते हैं और किस प्रकार वहां से पहली बार स्पेन के साम्राज्य की स्थापना नींव रखते हैं वो। और ये भी देखा था कि जो अटलांटिक महासागर एक दुनिया के लिए एक बाधा हुआ करता था, एक सीमा हुआ करता था, उस अटलांटिक महासागर को भी पार किया गया। और हालांकि ये, ये जितनी भी तमाम ये खोज यात्राएं हुई थी वो मुख्य रूप से पूर्वी देशों के लिए की गई थी, पूर्वी देशों के व्यापार के लिए की गई थी। लेकिन यहाँ एक नई दुनिया की खोज हुई, अमेरिका की खोज हुई, जिसे उत्तरी अमेरिका और दक्षिण अमेरिका महाद्वीप के नाम से हम जानते हैं। तो वो जो व्यापार करने का जो इनका इरादा था पूर्वी देशों के साथ, उसकी वजह से एक नई दुनिया की खोज को हम देखते हैं। तो इस प्रकार हमने ये सभी चीज़ों पे अध्ययन कर लिया था। इसके अलावा हमने कारणों की भी चर्चा की थी कि किन कारणों से आखिर ये नई दुनिया की खोज हुई या किन कारणों से भौगोलिक खोजों को प्रोत्साहन मिला था। और आज के भाग में आइए चलो शुरू करते हैं। अमेरिका में स्पेन और पुर्तगाल के साम्राज्य की स्थापना के बारे में विस्तार से चर्चा करेंगे। और हमने देखा था कि वहाँ ये जो शुरुआत है, ये यूरोप वासियों के यहाँ आगमन की जो शुरुआत है वो शुरू हुई थी कोलंबस की उस महान यात्रा से, कोलंबस की उस रोमानी यात्रा से वो शुरू हुई थी। और उस यात्रा के आगे की कहानी आज हम यहाँ शुरू करेंगे। तो आइए देखते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे अमेरिका में स्पेन के साम्राज्य की स्थापना की। अमेरिका से हमारा मतलब याद रखिएगा दोस्तों, ये जो नई दुनिया शब्द हम इस्तेमाल यहां कर रहे हैं, नई दुनिया, जहां जहां हम नई दुनिया शब्द इस्तेमाल करेंगे वहां आप समझिएगा कि वो अमेरिका से ही हमारा तात्पर्य है। और अमेरिका का मतलब पूरा अमेरिका महाद्वीप, यानी उत्तरी अमेरिका, मध्य अमेरिका जिसमें कि मैक्सिको आता है, और दक्षिण अमेरिका महाद्वीप, वो सभी महाद्वीप इसमें आते हैं।
तो हम यहाँ पर देख रहे हैं सबसे पहले कि आखिर स्पेन के साम्राज्य की स्थापना किस तरह से हुई थी। दोस्तों, हमने पिछले भाग में देखा था कि जो क्रिस्टोफर कोलंबस जो थे वो मुख्य रूप से इटली के रहने वाले थे और वो अपनी योजना लेकर, वो पूर्व की ओर जो अपनी यात्रा थी उसकी योजना लेकर वो पहले पुर्तगाल के शासक के पास गए थे, लेकिन पुर्तगाल के शासक ने उन्हें इनकार कर दिया था। उस इनकार होने के बाद, उस, उसके बाद जब क्रिस्टोफर कोलंबस हैं वो स्पेन के शासकों के पास पहुंचते हैं और स्पेन के जो शासक थे उनकी इस योजना को स्वीकार कर लेते हैं और उनके लिए धन मुहैया कराते हैं और इसके अलावा उनके लिए बहुत से जहाज और सैनिक भी उपलब्ध कराते हैं, जिसके बाद क्रिस्टोफर कोलंबस अटलांटिक महासागर को पार करते हैं और पहली बार गुआनाहानी नामक जगह पर जो अमेरिका महाद्वीप के एक प्रमुख द्वीप था उस पर कदम रखते हैं और इस प्रकार से नई दुनिया की खोज। तो जो उनका क्रिस्टोफर कोलंबस का जो अभियान था वो भी स्पेन के द्वारा ही प्रायोजित अभियान था। और यहाँ भी हम बात करेंगे स्पेन के साम्राज्य की स्थापना। हालांकि स्पेन के साम्राज्य की स्थापना कौन कर चुके थे? कोलंबस, क्रिस्टोफर क्रिस्टोफर जो कोलंबस है वो अमेरिका के साम्राज्य की स्थापना वहाँ कर चुके थे। लेकिन आज हम ये देखेंगे कि किस प्रकार से किस प्रकार से आगे उस साम्राज्य की विस्तार होता है, आखिर वो कौन-कौन से नायक थे जिन्होंने इस पूरे साम्राज्य की स्थापना में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी, उस पर बात करेंगे। हमने देखा था कि गुआनाहानी की बात हमने कर दी है कि गुआनाहानी पर पहली बार क्रिस्टोफर कोलंबस ने कदम रखा था। अब स्पेन के साम्राज्य को विस्तार देने वाले जो अन्य दो प्रमुख नायक हैं तो वो कौन-कौन से हैं? वो है हर्मन cortes एक तो, और दूसरे हैं पिजारो। ये दो बहुत ही महत्वपूर्ण नायक हैं, सेना नायक हैं स्पेन के, जो अमेरिका महाद्वीप में स्पेन के साम्राज्य को विस्तार करते हैं। हम देखेंगे कि जो स्पेन का जो साम्राज्य है, अमेरिका में स्पेन के साम्राज्य के दो मूल आधार थे। एक तो उनकी सैन्य शक्ति, एक तो उन्होंने सैन्य शक्ति के आधार पर, एक व्यापार के आधार पर उपनिवेश स्थापित करके वहां पर अपने साम्राज्य की स्थापना की और अपने साम्राज्य का विस्तार किया था उन्होंने। और उनके पास न केवल बारूद थी, सैनिक, अच्छे सैनिक थे, उनके पास एक जहाजी बेड़ा था, बल्कि उनके पास काफ़ी अच्छी नस्ल के घोड़े भी उनके पास उपलब्ध थे, जिनकी वजह से वो अपना साम्राज्य वहां पर स्थापित कर पाए। शुरुआत में वो लोग जब जाते थे तो एक छोटी कॉलोनी या जिसे उपनिवेश कहते हैं वो बसाते थे, एक बस्ती बसाते थे, और उस बस्ती में जो स्थानीय लोग होते थे वहां के, उनको लेकर उनसे वो काम करवाते थे, उनको दास बनाते थे, और वो जहाँ सोने और चांदी के जो खाने थे उनसे वो सोना चांदी प्राप्त करके उसे यूरोप भेजा करते थे। तो इस प्रकार से वहाँ साम्राज्य की स्थापना शुरू हुई थी। तो जो छोटी बस्ती से लेकर बड़े साम्राज्य की पूरी कहानी है उसके बारे में हम चर्चा कर रहे हैं। स्थानीय जो समुदाय थे उनके ऊपर इस, इस वजह से काफ़ी अत्याचार और उनसे बेगार ली जाती थी, उनसे किसी प्रकार का उन्हें भुगतान, इसके लिए मजदूरी के लिए भुगतान नहीं किया जाता, बल्कि उन्हें गुलामों की तरह रखा जाता था। अब हम देखते हैं कि यहाँ जो ये जो स्थानीय समुदाय थे इनका पूरी तरह से विनाश हो गया था और कई तरह की महामारियां फैली थी, क्योंकि जब यूरोपीय लोग यहाँ आए तो अपने साथ कई तरह की जो पुरानी दुनिया की जो बीमारियां थी वो अपने साथ लेके आए, और उनमें सबसे महत्व जो सबसे खतरनाक बीमारी थी वो थी चेचक।
चेचक की बीमारी वो अपने साथ लेके आए थे, जिससे स्थानीय जो आबादी थी उनका पूरी तरह से नाश हो गया था। हम देख रहे हैं कि जो अरावाकी समुदाय है वो मुख्य रूप से जब अरावाकी समुदाय संक्रमित हुआ इस बीमारी से, चेचक की बीमारी से, और क्योंकि ये बीमारी उनके लिए बिल्कुल नई नई थी, इस वजह से उनके अंदर इस बीमारी को लेकर प्रतिरोधक क्षमता नहीं थी, इसीलिए उनकी जो बड़ी आबादी है उसका नाश हो गया था। अब हम देखते हैं कि जो कोलंबस का जो अभियान हुआ था चौदह सौ बानवे ईस्वी का जो कोलंबस का अभियान था, उसके उससे लगभग पचास वर्षों के अंतराल में ही पूरे अमेरिका महाद्वीप पर स्पेन के साम्राज्य की स्थापना हो गई थी। विशेषकर मध्यवर्ती अमेरिका और दक्षिण अमेरिका जो अधिकांश भागों पर स्पेन ने अपना साम्राज्य स्थापित कर लिया था। दोस्तों, स्पेन के जो अभियान थे उनका जो खर्च की अगर हम बात करें तो वो वहाँ के जमींदारों ने उठाया, वहाँ के नगर परिषद के जो अधिकारी थे या जो अभिजात वर्ग था उसने इस पूरे खर्च इन, इनके अभियानों का खर्च उठाया था। इसका कारण दोस्तों ये था कि क्योंकि उन्हें ये लगता था कि यहाँ से जो सोना चांदी प्राप्त हो रहा था उससे उन्हें काफ़ी मात्रा में मुनाफा होता था, लाभ होता था, इसी वजह से उन्होंने इस पूरे अभियान का खर्च उठाया था। अब देख लेते हैं, सबसे पहले बात करें cortes की। cortes और एजटेक साम्राज्य की, एक एजटेक साम्राज्य पर विजय। तो सबसे पहले एजटेक साम्राज्य पर विजय की गई और उस विजय का जो नायक थे वो कौन थे? cortes. याद रखिए इनका नाम बहुत महत्वपूर्ण है। cortes जो है वो एजटेक साम्राज्य पर स्पेन के, स्पेन की विजय के नायक हैं cortes. cortes ने सबसे पहले क्या किया, जब वो मैक्सिको पहुंचे उन्होंने बड़ी आसानी से मैक्सिको पर, मैक्सिको पर विजय प्राप्त कर ली। और सबसे पहले उन्होंने क्या, क्या किया, वहां का एक स्थानीय समुदाय था, एक स्थानीय समुदाय था टोटानिक। याद रखिए टोटानिक जो समुदाय था उससे उन्होंने सबसे पहले दोस्ती की, क्योंकि ये जो टोटानिक समुदाय था ये एजटेक साम्राज्य के ही अंतर्गत आते थे, उनके ही, उनके ही अंतर्गत आते थे। इस वजह से इन्हों, ये जो टोटनिक समुदाय था ये जो थे एजटेक साम्राज्य से अलग होना चाहते थे, उनसे स्वतंत्रता प्राप्त करना चाहते थे। इसीलिए इन्होंने cortes के साथ एक गठबंधन तैयार किया एजटेक साम्राज्य के विरुद्ध, और इस प्रकार से पहली सफलता हासिल की cortes ने। इसके बाद cortes जो आगे बढ़ते हैं और सबसे पहले वो टेलेक्स क्लानो जो एक जगह है, टेलेक्स क्लानो पर विजय प्राप्त करते हैं। टेलेक्स क्लानो को ही आधार बनाकर बाद में पूरे एजटेक साम्राज्य पर विजय प्राप्त करने में सफल होते हैं। और टेलेक्सलोन जो जगह है वो खूंखार लड़ाकू यहाँ की एक जनजाति हुआ करती थी और उस जनजाति ने इनका जबरदस्त विरोध किया था, लेकिन उसके बावजूद भी cortes इस पर अधिकार करने में सफल रहे थे। इसके बाद हम देखते हैं कि किस प्रकार बाकी जो एजटेक साम्राज्य है उस पर वो अभियान करते हैं और उसमें सफल रहते हैं। इसके बाद cortes जो है वो इसी बीच क्या होता है, जब दोस्तों ये टलेक्स कलोनो पर विजय प्राप्त की थी cortes ने, तो इसी बीच जो एजटेक साम्राज्य के जो शासक थे मोंटेजुमा, मोंटेजुमा जो शासक थे उन्होंने एक अपना दूत मंडल, एक दूत जो था cortes के पास भेजा था उससे समझौता करने के लिए। हालांकि cortes उसके लिए तैयार, शुरू में तैयार हो गया था और उसको जब राजधानी में बुलाया गया उसको वहाँ पर जब टेनोकिटलोन, हम जानते हैं कि एस्टेक साम्राज्य की राजधानी थी टेनोकिटलोन, वहाँ पर उन्हें बुलाया गया कॉर्टेस को और उनका बड़ा भव्य स्वागत किया गया। और लेकिन कॉर्टेस द्वारा सम्राट, लेकिन इसके बावजूद भी जो कॉर्टेस था उसके मन में खोट था और उसने क्या किया, उसने मोंटेजुमा जो शासक थे एस्टेक साम्राज्य के, उनको बंदी बना लिया और बंदी बनाकर उन्होंने एक तरह से उसकी तरफ से शासन करना शुरू कर दिया और जो एस्टेक साम्राज्य के जो मंदिर हुआ करते थे वहां पर ईसाई प्रतिमाएं रखना शुरू कर दिया। तो इस बात से घबराकर मोंटेजुमा ने उसके साथ एक समझौता कर लिया और जिसके तहत जो एस्टेक के मंदिर हुआ करते थे वहां उनके साथ साथ ईसाई प्रतिमा भी रखी जाने लगी। लेकिन इसी बीच दोस्तों क्या होता है कि जो कॉर्टेस है उन्हें राजधानी छोड़कर यानी टेनोकिटलोन छोड़कर जाना पड़ता है और वो अपनी तरफ से एक शासनाधिकारी नियुक्त करते हैं, उनका नाम है एल्वारेडो। एल्वारेडो को वो अपनी तरफ से शासनाधिकारी यहाँ पर नियुक्त करके चले जाते हैं। लेकिन एल्वारेडो जो है वो एक खूंखार खुद शासक था, इस वजह से उसने क्या किया, उसने बहुत कत्लेआम यहाँ पर किया है। ये टेनोकिटलोन की जो राजधानी थी यहाँ पर जो स्थानीय समुदाय था, एस्टेक के जो लोग थे, उनके खिलाफ कत्लेआम किया और उन्हें पूरी तरह से समाप्त करने का प्रयत्न किया। जब इस बात की जानकारी कॉर्टेस को होती है कि वहां पर विद्रोह हो गया तो कॉर्टेस स्वयं वापस लौटने का प्रयास करता है, लेकिन उसका बहुत विरोध किया जाता है। उसके लिए जितनी तमाम तरीके से जो संपर्क थे वो काट दिए जाते हैं उसके, तो कॉर्टेस की वापसी बहुत मुश्किल हो जाती है। और लेकिन इसी बीच इस पूरे संघर्ष के दौरान ये जो विद्रोह हो रहे होते हैं, इस पूरे विद्रोह के दौरान मोंटेजुमा जो है उसकी मृत्यु हो जाती है। और मोंटेजुमा जो नव और इस उनकी जगह एक नवनिर्वाचित शासक होते हैं क्वेटेमोक। क्वेटेमोक इस पूरे अभियान का नेतृत्व करते हैं, जो एस्टेक साम्राज्य का जो अभियान था कॉर्टेस के विरुद्ध उसका नेतृत्व करते हैं, लेकिन वो काफ़ी हद तक उनसे लड़ते हैं, लेकिन अंततः उनकी भी हार होती है और मृत्यु हो जाती है। इस प्रकार हम देखते हैं कि जो पूरा मैक्सिको है, विशेषकर जो एस्टेक साम्राज्य है, उस पर कॉर्टेस जो है वो स्पेन के साम्राज्य की स्थापना करने में सफल होते हैं। और इस विजय के बाद वो न्यू स्पेन जो जगह है अमेरिका महाद्वीप मैक्सिको में, उसके कैप्टन जनरल उनको बना दिया जाता है। इसके अलावा जो चा, चार्ल्स पंचम जो हैं, जो उस समय स्पेन के शासक हैं, वो उन्हें कई उपाधियां प्रदान करते हैं। और इसके अलावा भी जो कॉर्टेस है वो ग्वाटेमाला, ग्वाटेमाला, निकारागुआ और होंडुरास जो जगह हैं उन पर अधिकार करने में सफल होते हैं। तो इस प्रकार से हम देख रहे हैं कि मैक्सिको पर, मैक्सिको या फिर एस्टेक साम्राज्य पर कॉर्टेस जो है विजय प्राप्त करने में सफल होते हैं और वहां स्पेन के साम्राज्य की स्थापना होती है। अब दोस्तों हम देखते हैं कि दूसरे जो नायक हैं स्पेन के वो है पिजारो। याद रखिए दूसरे जो नायक हैं वो क्या है, पिजारो हैं। और वो जो है वो स्पेन के साम्राज्य की स्थापना कहाँ करते हैं, इंका राज्य पर। जो इंका राज्य था उस पर स्पेन के साम्राज्य की स्थापना करने में सफल होते हैं। दोस्तों जो पिजारो है वो कॉर्टेस से थोड़े भिन्न है, क्योंकि कॉर्टेस जो थे उच्च कुल से व्यक्ति थे और उच्च कुल से आते थे, लेकिन जो पिजारो थे उनका जो प्रारंभिक जीवन था बड़ा ही सामान्य जीवन था। वो बहुत ही गरीब और अनपढ़ व्यक्ति थे, लेकिन उनके मन में ये इच्छा थी कि वो कभी उन्होंने कहानियों में, किस्सों में इंका साम्राज्य के बारे में सुन रखा था, तो उनके मन में इच्छा थी कि कभी ना कभी वो कोशिश करेंगे इंका साम्राज्य पर विजय प्राप्त करना चाहते थे। तो 1502 उन्हें एक अवसर भी मिला इस दौरान। 1502 ईस्वी में वो कैरेबियन द्वीप समूह की यात्रा की और जब वो अपनी यात्रा से वापस लौट के आए तो वो स्पेन के शासक के पास गए और उन्होंने वहाँ के जो स्थानीय लोग थे, उनका रहन सहन था या उनके द्वारा जो सोने की जो वस्तुएँ इस्तेमाल की जाती थी, उनमें से कुछ वस्तुएँ अपने साथ ले गए और स्पेन के शासक को उन्होंने दिखाया। इससे स्पेन के शासक काफ़ी खुश हुआ और उन्होंने पिजारो को कहा कि अगर आप वहाँ इंका साम्राज्य पर अधिकार करते हैं तो वहाँ का राज्यपाल आपको नियुक्त कर दिया जाता है। तो इस प्रकार से ये जो शुरुआती कहानी है पिजारो की कि किस प्रकार वो इंका साम्राज्य पर अधिकार करने के लिए बढ़ते हैं। अब जब पिजारो जो है वो जब इंका साम्राज्य पर अधिकार करने के लिए बढ़ते हैं तो उस तरह का प्रतिरोध का सामना सामना उन्हें नहीं करना पड़ा था, जिस प्रकार के प्रतिरोध का सामना एज़टेक साम्राज्य पर विजय प्राप्त करने में cortes को करना पड़ा था। तो यहाँ हम देखते हैं कि जो इंका सम्राट उस समय कौन थे? अताहुल्ला। अताहुल्ला जो था उस समय स्पेन इंका के सम्राट थे। और लेकिन पिजारो ने क्या किया, धोखे से इंका सम्राट को बंदी बना लिया जाता है। और इसी दौरान जो इंका सम्राट थे, दोस्तों ये कहा जाता है कि इंका सम्राट ने शायद इतिहास की सबसे बड़ी फिरौती की पेशकश की थी किसे? पिजारो की, कि अगर वो उन्हें मुक्त कर देगा तो उन्हें एक बड़ा कक्ष भरकर सोने का उन्हें दिया जाएगा फिरौती के रूप में। हालांकि वो फिरौती उन्हें प्राप्त हो जाती है पिजारो को, लेकिन इसके बावजूद भी वो राजा का वध कर देते हैं और इस प्रकार वो इंका पर अधिकार करने में सफल होते हैं। हालांकि वहां पर काफी प्रतिरोध होता है, लेकिन 1534 ईस्वी तक आते आते पूरी तरह से इंका पर अधिकार कर लिया जाता है। अब विशेष उपलब्धियों की बात करें अगर पिजारो की उपलब्धियों की, तो इसमें वो एक पोटेसी जो जगह है, पोट-, पोटोसी एक जगह है जिसे आजकल बोलीविया कहा जाता है, वहाँ की प्रसिद्ध चा-, चांदी की जो खाने हैं उन पर वो अधिकार कर लेते हैं। तो इस प्रकार न केवल वहाँ के सोने की चांद, सोना चांदी की खानों पर अधिकार कर लेते हैं, बल्कि इनका साम्राज्य को पूरी तरह से वो नष्ट भी कर देते हैं। इस वजह से वहाँ की जो मूल जनजातियाँ थी, मूल सभ्यताएं थी, वो भी पूरी तरह से नष्ट हो जाती है। तो ये अभी हमने बात की स्पेन पर, यहाँ दक्षिण अमेरिका में स्पेन के साम्राज्य की स्थापना, उत्तरी अमेरिका या मध्य अमेरिका में स्पेन के साम्राज्य की बात की। विशेषकर हमने यहाँ पर एस्टेक साम्राज्य और इंका साम्राज्य पर स्पेन की स्पेन के साम्राज्य की अधिकार की बात की थी। अब हम बात करें कि किस प्रकार पुर्तगाल का साम्राज्य स्थापित हुआ अमेरिका में, और मुख्य रूप से हम बात करेंगे ब्राजील, ब्राजील की बात हम केवल यहाँ करेंगे। तो पुर्तगाल ने किस प्रकार से वहां अपना साम्राज्य स्थापित किया और इस पूरे नेतृत्व का जो अभियान किया था वो कौन थे? केब्राल थे। इस नेतृत्व का अभियान करने वाले हैं कैब्राल। उन्होंने पुर्तगाल के साम्राज्य की स्थापना की अमेरिका में। अब कैब्राल जो थे दोस्तों, वो यहाँ पुर्तगाल के साम्राज्य की स्थापना ब्राजील में संयोगवश ही मानी जाती है। संयोगवश यहाँ पर पुर्तगाल के साम्राज्य की स्थापना मानी जाती है, क्योंकि जब कैब्राल ने अपने अभियान की शुरुआत की थी तो कैब्राल का पूरी तरह से ये मानना था कि जो ब्राज़ील है या दक्षिण अमेरिका है, वहाँ सोने की प्राप्ति या चांदी की प्राप्ति ज़्यादा नहीं हो सकती है। इस वजह से वो अपना जो अभियान था वो पूर्वी पूर्व दिशा में करना चाहते थे, विशेषकर भारत पर, भारत के लिए वो अपना अभियान करना चाहते थे। लेकिन और भारत पर उनके अभियान का जो मुख्य कारण था वो था वहाँ से मसालों की प्राप्ति करना, क्योंकि उस समय जो मसालों का व्यापार था काफ़ी लाभप्रद हुआ करता था। तो वो भारत के लिए अपना अभियान करना चाहते थे। इसी वजह से उन्होंने जो अफ्रीका महाद्वीप है उसकी पश्चिमी हिस्से से एक लंबा चक्कर काटा ताकि वो समुद्री तूफानों से बच सके। लेकिन वो अचानक जिस तट पर पहुंचे वो दक्षिण अमेरिका का तट था और वो जगह थी ब्राजील। तो ब्राजील में पहुंच गए अचानक। तो इस प्रकार जो ये पूरा ब्राजील, और क्योंकि इस समय क्या था, हमने बात की थी लाइन ऑफ डिमार्केशन की बात की थी, पता है आपको लाइन ऑफ डिमार्केशन जो कि चौदह सौ चौरानवे ईस्वी में बनाई गई थी। इस लाइन ऑफ डिमार्केशन के अनुसार जो पोप था उन्होंने स्पेन और पुर्तगाल के बीच जो अनखोजी दुनिया थी उसको लेकर एक समझौता किया था। उन्होंने कहा था कि जो भविष्य में जो भी प्रदेश खोजे जाएंगे, और तो जो उन्होंने लाइन खींची थी उसकी जो पूर्वी हिस्से के जो प्रदेश थे उन पर पुर्तगाल का अधिकार उन्होंने स्वीकार कर लिया था और इसके जो पश्चिमी हिस्से थे उस पर स्पेन का अधिकार उन्होंने स्वीकार कर लिया था इस लाइन ऑफ डिमार्केशन के अनुसार। तो जब ये ब्राजील पहुंचे कैब्राल, तो ये जो ब्राजील वाला हिस्सा था ये लाइन ऑफ डिमार्केशन के पूर्व में पड़ता था, इसीलिए स्वाभाविक तौर पर जो पुर्तगाली थे ये मानते थे कि जो ब्राजील वाला जो हिस्सा है वो उन, उस पर उनका अधिकार है। तो इस प्रकार हम देखते हैं कि ब्राजील पर जो पुर्तगाली साम्राज्य की स्थापना है वो संयोगवशी हो जाती है, क्योंकि वो यात्रा जो थी पूर्वी की तरफ की जानी थी, लेकिन वो अचानक वहां पहुंचते। फिर भी बहरहाल दोस्तों जब ब्राजील वो पहुंचते हैं तो उन्हें एक प्राकृतिक संसाधन मिलता है जिसे टिम्बर कहा जाता है। बहुत ही प्रसिद्ध चीज़ है और बहुत ही लाभदायक चीज़ उन्हें मिलती है वहां पर, टिम्बर, जो कि इमारती लकड़ी हुआ करती थी यहाँ। और ये जो इमारती लकड़ी थी इसका व्यापार उन्होंने बहुत बड़े स्तर पर किया बाद में यूरोप में, और बहुत सी इमारतें बनाने में और जो पानी के जहाज बनाने में और बाकी चीज़ों को बनाने में इस इमारती लकड़ी का बहुत इस्तेमाल किया गया और ये सौदा भी काफ़ी लाभप्रद रहा था उनके लिए। और यहाँ के जो मूल निवासी थे उन्होंने काफ़ी सहायता की थी कैब्राल को ये पूरा साम्राज्य स्थापित करने में। और ये जो इसके अलावा जो यहाँ पर एक बहुत ही प्रसिद्ध वृक्ष पाया जाता था जिसे ब्राजील वुड वृक्ष कहा जाता है, जिससे कि सुंदर लाल रंग प्राप्त किया जाता था और वो भी औद्योगिक इस्तेमाल में वो जो रंग था वो लिया जाता था। अब देखते हैं कि जो इमारती लकड़ी थी इसको लेकर भी वहाँ पुर्तगालियों का संघर्ष होता है फ्रांसीसियों से। तो हालांकि फ्रांसीसियों की वहाँ पराजय होती है, पुर्तगाल पुर्तगालियों की विजय होती है। और इस विजय के पीछे एक सबसे बड़ा कारण ये था कि जो पुर्तगाली लोग थे वो वहाँ स्थायी रूप से बसना चाहते, जबकि फ्रांसीसी केवल वहाँ पर अपना उपनिवेश स्थापित करना चाहते थे, लेकिन जो पुर्तगाली लोग थे वो वहाँ पर स्थायी रूप से बसकर अपनी बस्तियाँ बसाना चाहते थे। तो इस वजह से पुर्तगालियों की इस पूरे संघर्ष में विजय होती हुई देखते हैं। अब पुर्तगाली शासक द्वारा ब्राजील का अभियान, जब यहां पर कैब्राल यहां पर अधिकार कर लेते हैं तो जो पुर्तगाली शासक हैं वो इस ब्राजील का विभाजन कर देते हैं और 1534 ईस्वी में ब्राजील को, पूरे ब्राजील को 14 आनुवांशिक कप्तानियों में बांट दिया जाता है। याद रखिए 14 आनुवांशिक कप्तानियों में इसका विभाजन कर दिया जाता है। और ये यहाँ का जो मालिकाना हक है इस पूरी जमीन को किसे पुर्तगाली जो वहाँ थे रहने वाले उनको सौंप दिया जाता है।
और उनको ये भी अधिकार दिया जाता है कि वहाँ के जो स्थानीय लोग हैं उनको वो गुलाम बना सके। तो एक गुलाम बनाने का अधिकार भी उनको पूरी तरह से दे दिया जाता है। तो इस प्रकार से ब्राजील पर पुर्तगाल का अधिकार हो जाता है। और इसी पुर्तगाल के आधिपत्य के बाद ही हम देखते हैं कि दक्षिण अमेरिका है, वहाँ मुख्य रूप से जो दास व्यापार है उसकी शुरुआत होती है। और इसकी वजह दोस्तों ये थी कि जो पुर्तगाली लोग हुआ करते, क्योंकि वहाँ पर सोने चांदी की जैसी खाने तो थी नहीं, और इसके अलावा जो स्पेन का साम्राज्य जब स्थापित हुआ था तो हमने देखा था कि जो स्पेन के जो शासक थे या जो नाविक थे या फिर जो वहाँ पर खोजकर्ता जो आए थे, उन्होंने क्या किया, वहाँ की जो स्थानीय जनता थी उसी को वहाँ दास बनाया था। लेकिन पुर्तगालियों के साथ ऐसा नहीं हुआ, क्योंकि जब पुर्तगालियों ने यहाँ पर अधिकार किया तो वहाँ के जो अधिकांश जो स्थानीय जनजातियाँ थी या जातियाँ थी या समुदाय थे, उन्होंने यहाँ से वो पलायन कर गए थे और दास बनने से इनकार किया, बड़ा कड़ा प्रतिरोध किया था। तो इस वजह से पुर्तगालियों क्या यहाँ से जो श्रमिक नहीं मिल पाए थे, तो इसी वजह से उन्होंने यहाँ उनको एक नए विकल्प की तलाश करनी पड़ी और वो विकल्प उन्होंने तलाशा अफ्रीका महाद्वीप में। तो उन्होंने पश्चिमी अफ्रीका से गुलामों का आयात करना इसकी वजह से शुरू हो गया। तो यहाँ हम देखते हैं कि एक नया नई चीज़ शुरू होती है विश्व इतिहास में, वो है गुलामों का आयात। और पूरे दक्षिण अफ्रीका से गुलामों का आयात किया जाना शुरू हो गया था। हालांकि गुलामों का जो आयात था दक्षिण अफ्रीका से पहले से भी हो रहा था, लेकिन बड़ी मात्रा में गुलामों का जो आयात है वो यहीं से शुरू होता है। और दोस्तों ये जो गुलाम व्यापार था ये इतिहास, विश्व इतिहास का सबसे काला अध्याय है, क्योंकि इस तरह से अमानवीय तरीके से जो ये दासों का व्यापार किया गया था वो पूरी दुनिया के लिए शर्मनाक था। इसके बाद देखते हैं कि औपचारिक पुर्तगाली सरकार की स्थापना की भी यहाँ घोषणा हो जाती है। पंद्रह सौ उनचास ईस्वी में पुर्तगाली राजा के अधीन पूरी तरह से ब्राजील को मान लिया जाता है और यहाँ की जो राजधानी थी उसे स्लेवाडोर या बहिया को यहाँ की राजधानी बना दिया जाता है। इसके अलावा जो पुर्तगाली सरकार है वो यहाँ पर ईसाई धर्म प्रचारकों को भी भेजने की अनुमति प्रदान कर देती है। हालांकि बाद में जब ये ईसाई धर्म प्रचारक यहाँ पर आते हैं और वो यहाँ का जो स्थानीय दास व्यापार था, जो स्थानीय लोग दास व्यापार करते थे या दासों दास बनाने की जो प्रथा थी उसका काफ़ी विरोध उन्होंने किया और कहा कि ईसाई धर्म में इस तरह की कोई भी व्यवस्था नहीं है किसी को दास बनाने की। तो इसी वजह से जो वहाँ के स्थानीय यूरोपीय निवासी थे उन उनसे उन, उनका काफ़ी संघर्ष शुरू हो गया था। तो दोस्तों आज हमने बात की है इस भाग में, भाग पाँच में हमने बात की कि किस प्रकार अमेरिका में यानी कि नई दुनिया में स्पेन और पुर्तगाल के साम्राज्य की स्थापना हो जाती है। और आगे के भाग में हम बात करेंगे कि किस प्रकार इस पूरी अध्याय में जो हमने पढ़ा या फिर जो पूरा ये औपनिवेशिक आक्रमण हुआ है या नई दुनिया की खोज के बाद जब स्पेन और पुर्तगाल अमेरिका महाद्वीप में आए हैं तो किस इसके क्या-क्या परिणाम निकले, आखिर इन खोज यात्राओं के क्या परिणाम निकले, पूरी दुनिया के क्या सकारात्मक परिणाम थे, क्या नकारात्मक परिणाम थे, उसके बारे में हम अगले भाग में चर्चा करेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।